हिम्मत नहां पे, निकलते हुए डरने लगे, क्या हुआ? कल तक तुम दो थे कि जिस तरफ के निकल जाते थे, गुंडे रास्ता छोड़ जाते थे, अशांती फैलाने वाले दूर दूर नजर नहीं आते थे, कल तुम तूफान थे, आँ तूफानों से डर रहे हो, क्यों? क्यों ऐसा है? इसलिए है, कि हमारी सफों में इत्याद नहीं है, हमारा एक भाई पिटता रहता है, तो हम दूर खड़े देखते रहें, वो पिट रहे हैं ना, हम थोड़ी पिट रहे हैं, हमारे घर के बड़े बुड़े हम से कहते हैं, दूसरे के मामले में तुम क्यों पर अड़ा रहे हो, उसका मामला है वो जाने, ये पैगाम किस ने दिया थे? तुमारे रसूल ने? तुमारे पुरान ने? तुमारे नभी की आदीस ने? तुमारे शैसवारों ने? तुमारे हीरों ने? तुमारे जर्नेलों ने? किस ने ये पैगाम दिया है तुमें? कि एक पिटता रहे तो दूसरे, अपनी बारी का इंतजार करते रहें, कि जब हम पिटेंगे तो देखें, ये पस्थ हिमती, ये हुसले की पजमुर्दगी कहां से आई है? इसका सबब है हमारा आपसी अख्तिलाफ। और कुछ नहीं हम तो एक इज़त्वारी कौम थे, जिस तरफ जाते थे, इज़ते चीनते नहीं थे, लोगों की इज़ते बाटते थे, और उसी की वज़ा से, जिन लोगों को हमसे डराया जाता था, खौफ ज़दा किया जाता था, वो लोग, जब हमारी हकीकत जान लेते थे, तो अपने माँ, बाप, भाई, बरादर, दीन, धरम, सब को छोड़कर हमारे साथ आकर मिल जाते थे, इस हिंदुस्तान में भी यही हुआ थे, यहां पर जोर जबर्दस्टी से किसी भी, तारीख में किसी एक दिन भी, किसी को मुसल्मान नहीं बनाए गए, लोगों ने हजारों सालों तक, जानवरों जैसी जिन्दगियां, गुजारते हुए लोगों को देखा, अपने माँ, बाप की पीड़ा, तकलीफ, रंज, अलम, तकलीफ और दुख देखे, और जब इस्लाम की छटर साया देखी, कि हाँ, इसी की तलाश दी हमें, एक साथ बैठकर खा सकते हैं, एक साथ बैठकर पी सकते हैं, एक साथ मिलकर अबादत कर सकते हैं, एक कुए से पानी भर सकते हैं, और एक अबादत खाने में, सब मिलकर बंदाओ आका सब अबादत कर सकते हैं, तो बड़ी तादाद में लोग इसलाम में दाखिर लोग इसके लिए इज़त के लिए उस तकलीफ और पीड़ा से निजात हासिल करने के लिए जसको आज दूसरा सबक बढ़ाया जा रहा है लेकिन बदकिस्वती से हमारी सफों में कुछ ऐसे लोग पैदा हो गए जिन कोई अच्छा नहीं लगा और एक गुरूप जो आज भी वो सक्रिय है काम कर रहा है हमारे हुक्मरानों को ये बात बताने हमारे लीडरों को ये बात समझाने में काम्याब हो गया और हमारे इसलाम के मुबलगीन हम नाकाम हो गए कि इसलाम का निजाम मसावात ये हकी निजाम है दुनिया का और ये मुस्ताकर निजाम है इसमें कोई तबदीली नहीं की जाएगी हम नाकाम हो गए और वो काम्याब हो गए जो मनवादी निजाम उनका वहा था वही मनवादी निजाम उन्हों ने यहाँ पर मुसल्मानों में भी नाफिस करते है नतीजा क्या हुआ जो तेजी के साथ लोग मुसल्मान हो रहे थे वो एकदम ब्रेक लग गया नहीं इधर भी छुआ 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 इधर भी उंच नीचे भाईयो आज हमारी सफो में जो इख्तिलाफात है काई के हैं इख्तिलाफात अल्ला एक सब मुसल्मानों का एक ही है दो है एक ही है रसूल एक पुरान एक काबा एक काबा एक हज एक रमजान एक नमाज पाँची वक्त की फिर ये इख्तिलाफ के अफसाने क्या है क्या है फिर ये ये इख्तिलाफात दीनी मसलकी मजहभी इलाकाई बिराद्री वाद फिर नसल वाद और कौन कौन से वाद लगा कर हमें बाट कर इतना मुफ्तलिफ कर दिया गया कि आज इलक्षिन होता है और एक अदमी खड़ा हो गया खड़ा हो गया उसके नाम के साथ खासाब लगा हुआ है तो दूसरे लोग वोट नहीं देंगे नहीं वो तो खासाब ए खासाब को वोट नहीं जाएगा हम तो अंसारी अंसारी के वोट अंसारी ही को जाएगा तो उसी सीट पर एक अंसारी साथ भी खड़े हुए है तो इनका वोट अंसारी को चला गया एक मफ़ूरी साथ भी खड़े हुए है उनका वोट उनको चला गया एक और कोई साथ खड़े हुए है उनका वोट उनको चला गया और वो लोग जो तुम्हे बाट कर तुम्हे यहाँ पिछडी हुई जातियों में सबसे पिछडी जाती जो है उससे भी नीचे ले जाने की जो प्लानिंग कर रहे हैं बरसों से वो खुश हो रहे हैं उनका वोट एक तुम्हारी थी लेकिन तुम्हार गये और वो जीत गया तुम्हार गये वो जीत गया कितने बटवारे मुजरिम बता रहे हूं, मुजरिम तो तुम हो, सारी मुजरिमाना हरकते तुम कर रहे हो, एक हमारा बच्चा घर से निकलता है, घर से निकलता है, दूसरे महले में जाता है, फॉरन फीलिंग बदल जाती है, ये फला महले का है, फीलिंग बदल गई, दूसरे गाव में जाता है फिलिंग बदल जाती है ये फला महले का है अच्छा जी उस से आगे गया फिलिंग बदल जाती है ये अंसारी है ये खासाब है ये सेयसाब है और ये फला साब है कालिज में गया वहां पर जाकर अब इलाकायत भी आ जाती ये बिहारी है ये यूपी वाला है ये महराश्ट का है कितने खानों में बटोगे कोई हद भी है तुम्हारे बटने की इन तमाम को भी आदमी पार कर ले तो आप एक मुली साब लंबी टुपे लगाकर आ जाएंगे हाँ जी आप कौन है कौन है मतलब सम्सल्मान पहुते म奶кої मुसल्मान तो सभी है अरै जब सभी म dehyd inhal है तो रहने दोने इसे मывसल्मानग भी इसके मञजीद बटवाराएं क्यों कर रह हो!!!!! नई नई मतल loft ये था का मतलख वहां कौन है Pract double क्याथा क्या पूचthink și पूचल रहा हैं भी मुसल्मान नई इनता आए सबाएं कि संनी हैं इसको कि इंदर के, इसने बतला दिया तब ही उसके ऑने मतलब तो ठीक है मतलब यहा हैं कि आप तबलीगी है कि दानलूम пытना और भब हिसे य क्विज का एक इए कुम् Phariseिt अग्दालू वाला भी बता दिया तो नहीं वक्ष वाले हैं के उधर वाले आखिर कितना बाटोगे कहां ले जाकर छोड़ोगे पूरी ओम को कोई तो इंतहा रखो इसकी ये ने अख्तिलाफों के पीछे सबसे बड़ी वज़ा ये जाहिली निख्वते और ये फिरका बंदियां जो मज़ग के नहीं नाम पर की जा रही है कसम खुदा की इसमे कोई भी भलाई नहीं है कोई नेकी नहीं है मुसल्मान सिर्फ पहले भी आज भी आंदा जमाने में भी अल्ला रसूल पुरान हदीस इसी के नाम पर मुत्तफिक हो सकता है बाकी किसी नाम पर ने हो सकता है आप जरा मिसाल से समझाओ एक मज़मे में बहुत बड़ा मज़मा है उसमें एक आदमी एक जंड़ा बलंद करता है भाईयो ये जंड़ा हजरत इमाम अबू हनीफा रहमत अल्ले का है आजाओ इसके नीचे तो जो अपने आपको हन्फी कह रहा चला गया रहा ठेक है लेकिन बड़ी एकसर ये तब भी अलगए एक और आपनी खड़ा हुआ उसने जंड़ा बलंद किया भाईयो ये हजरत इमाम अशाफई का जंड़ा है हजरत इमाम अशाफई के ये फजाइल है वो पुरैशी है और ऐसा है मदीने के मक्के के है कुछ लोग अधर चलेगा दूसरे लोग रिख आओ भी आओ क्यों है हमारे इमाम नहीं है क्या ये इमाम मारिक का जंड़ा है ये इमाम अधार बल्हुजरा है मदीना के रहने वाले लोगो इसके जंड़े के नीचे आओ वो ये थे और वो थे इनकी ये फजीलते वो फजीलते अच्छा रही कुछ लोग इदर चले गए भी कुछ लोग रहे भी आजाओ क्यों आजाए हमारे इमाम नहीं है अधरत एमाम माम अभन अभन का जंड़ा है भाईयो इत्फाक कर लोगी दूँ और इन चारों में अगर एक आदमी बीच में खड़ा हो और कह भाईयो ये मुहम्मद ररसूल्ला का जंड़ा है मुहम्मद ररसूल्ला सलल्लाह अल्याई वसल्म का जंड़ा है इसके नीचे आजाओ कोई हन्फी कहेगा कि मैं नहीं जाओंगा कोई शाफ़ी जुरत करेगा कि मैं नहीं जाओंगा मालिकी कह सकता है कि मैं इस जंड़े के नीचे नहीं जाओंगा हमबली कह सकता है कि मैं इस जंड़े के नीचे नहीं जाओंगा जिसके दिल में जर्रा बराबर भी एमान है वो महम्मद रसूल ला स्लिल लाह लियुक्त के ज्छंडे के नीचे जाने से इंकार नहीं करेगा हाँ मेरे रसूल का ज्छंडा है मैं इसके नीचे नहीं जाओगा तो और इसके नीचे जाओगा क्या बात समझ में आई सिर्फ दातِ रसूल ही है जो हमें मुट्फिक कर सकती है सिर्फ दातِ रसूल और यही हुए था अरब में भी ऐसे ही रसूल लाह लाह लियुक्त करे हुए कि ये है हबलुल्ला आओ इसके नीचे ये काम्याबी का ज्छंडा है तो फिर लोग अपने सरदारों को छोड़ छोड़ कर मुहम्मद रसूल लाह लाह लियुक्त के ज्छंडे के नीचे ज्छंडा है आज भी हमारे दर्मियान अखिलाफात कितने ही बढ़ गए हो फिर भी हर एक मुसल्मान के दिल में अजमत है इहतराम है मुहबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब ख्वाहिशात बेजा, इफ्तिरा और बोहतान के अलावा कुछ नहीं है मुसल्मान पर ये इल्जाम लगाना है कि ये रसूल से मुभबत नहीं करता ये दुनिया का सबसे बड़ा जूट है अगर मुसल्मान है, कितना ही गया गुजरा मुसल्मान है शराबी भी है वो भी ये नहीं कहगा, कि मैं मुसल्मान से मुभबत नहीं करता तो हम देखते है, जब कभी फसाद की शूरत नुमूदार होती है तो रसूल के नाम पर, इसलाम के नाम पर, मिल्लत के नाम पर यही लोग सबसे आगे नदर आते हैं अगर मुभबत नहीं है इनके दिल में इसलाम की अगर मुभबत नहीं है रसूल्ला की अगर मुभबत नहीं है दीन की तो ये तूना दरा से हागे और ये फत्वे लगाने वाले दूर दूर तक इनका कहीं पता नहीं होता है आज भी हम इस बुरे हालों में भी मुत्हिद हो सकते और मुत्हिद हैं, मुत्हिद हैं हम दिन में पांच बार, चोबीस घंटे में पांच नमाजें फर्द है साहिबे निसाब पर साल में एक बार जकात फर्द है साहिबे इस्तितात पर जिन्दगी में एक बार हज फर्द है सिहत बंद आदमी मुकीम है तो उस बार रमजान के रोजे फर्द है एक महीने के, इक अखिलाफे कैसे है जोहर में चार फर्द पढ़े जाएंगे जमाज से इक अखिलाफे कैसे है फजर में दो रकत पढ़े जाएंगी फर्द की अखिलाफे कैसे है असर में चार पढ़े जाएंगी अखिलाफे मगरिम में तीन पढ़ी जाएंगी अख्तलाफ है इशा में चार पढ़ी जाएंगी अख्तलाफ है किदर अख्तलाफ है हर फर्द नमाज से पहले हर मस्जिद में अजान होगी अख्तलाफ है इसमें नहीं सिर्फ बाज गलत फहमियों की बनियाद पर अपनी प्मुरी मुरीदी के चक्र में, अपनी दुकंदारी के चक्र में, हम गलत फहिम्यां फैलाते रहते हैं और ये गलत फहिम्यां हमारे दरमियान उखिलाफ की खलीश को बढ़ाती रेती है मसला मैं किसी ओर की नहीं अपनी कहता हूं ये जो आईले हदीश है ये साहब एकराम को नहीं मानते हजरत अमर फारुख रदियल्लाव ताला नहों को बिदती बताते हैं बिदती बताते हैं बहुत सारे मौलियों से आपने सुना होगा जबके इस से बड़ा जूट और कोई नहीं हो सकता बही ऐसा तो हमने नहीं सुना नहीं नहीं आपने नहीं सुना तो क्या मतला कैसे किसी किताब में भी नहीं पुड़ा हमने तो आज तक देखिए ना रमदान आ रहा है हजरत अमर फारुख ने बीश तरावी का हुकम दिया था ये कहते हैं आठ ही है बीश गलत है वाजरत अमर फारुख पर कहते हैं कि उन्होंने बीश कर दिया आठ को बिदती थे वो अ कितनी लंबी लंबी दाड़ियों वाले टोपियों वाले सुफैद सुफैद कपड़े पहनने वाले जोहदो तक्वाँ परहिजगारी जनकी जुबान से टुपक रही है नहायत मौतबर लोग मस्जदों में खड़े होकर ऐसी बेबुनियाद बातें बयान करते हैं जबके अले अदीश ये मानते ही नहीं अले अदीश ये मानते ही नहीं कि हज़रत अमर फारुख ने भी इसका हुकम दिया मानते ही नहीं जब ओँ ये मानते ही नहीं तो उन पर बिद्धती का हुकम लगाना या उनकी तोहीन करना या कुछ और कहना इस से बड़ा फराड हो क्या हो सकता है ये जलत फहमियां आम लोग नहीं पहलाते है मौतबर लोग फैला इस से कैसे निकला जाए इसका मकाबला कैसे किया जाए मैं अपने भाईयों से कहता हूँ भाईयों ये अफवाहे हैं अफवाहे इनकी कोई बनियाद नहीं है अफवाहों की हकीकत मालूम करने के लिए जाइए आप तहकी कीजिए उन्ही से पूछिए कि ये जो बात आप बतला रहा है कौन सी किताब में लिखा हुआ हमें दिखाएए तो आप यकीना किसी नतीजे पर पहुँच जाएंगे इक्तिलाफात की बहुत सी बनियादे हैं जादपात भी है, बरादरी बाद भी है मसलक और मजहर के जगड़े भी है कुछ गलत फहमिया भी कुछ बहतान तराशिया भी है कम से कम इसमें थोड़ी सी तो कमी की जा सकती है अगर आप इनसाफ पसंद है मतमानी है हमारी बात हम नहीं कहते हैं ना हम अपनी तरफ बुलाते हैं ना अपने किसी मौलवी की तरफ बुलाते हैं हमारी दावत ये नहीं है कि फला मौलवी से बैट हो जाओ और फला मौलवी से पगड़ी बंद वालो और फला मौलवी का धागा बांद लो हमारी ये दावत नहीं हम तो बुनाते ही अल्लह और उसके रसूल की तरफ है अब ऐसे में ये बात कही जाए रसूल को नहीं मानते हैं सुन्नते हैं नहीं बढ़ते हैं जो आदमी सिर्फ रसूल ही की बात करता है उस पर ये इंजाम लगा जाए कि रसूल को नहीं मानते हैं इस से बड़ा फराड कोई और हो सकता है इस से बड़ा जूट कोई और हो सकता है जो सिर्फ सुन्नतों की बुनियाद ही पर लोगों में मतौन है एक मस्जिद में हम जाते हैं नमास पढ़ते हैं नमाज पढ़ते है आमीन जरा जोर से कह दी जलजल आ गया पूरी मस्जिद में क्या हुआ भाई आमीन क्यों कही बे यह ला के रसूल की सुनत ते जिस तुम जादे जन्चो कि क्या है यह एक आदमी अगर कह रहा है माल लो गलत कह रहा है लेकिन बुनियात क्या है उसकी बुनियात तो रसूल ही को बतला रहा है तो आप उसको प्यार से मुहबत से यह समझा दो क्या समझा दो कि यह रईसूल की सुन्ट नहीं है वो छोड़ दे वो छोड़ देगा रफल्यदैन कर रहा है यह हात उपर बiereब रहा है तो किस लिए कि रईसूल की सुन्ट है जिसको आप बदनाम कर रहे हो, मार रहे हो, निकाल रहे हो, इनसे मिलो माद, बोलो माद, बैटो माद, इनकी किताब मत पढ़ो, इनके जलसे में मत जाओ, इनसे रिष्टे ना करो, इनसे नाते ना करो, इनकी यह खाओ माद, इनको पीओ माद, इनको बुलाओ माद, इतने सारी तबलिग जो आप फर्मा रहे, किसलिए, यही सुन्नतों की बिना पर न, अगर हम भी इनको छोड़ दे, और हम नमाज ना पड़े, बिलकल नमाज ना पड़े, और जो रस्म और वाद चल रही है हमारे यहां, हम भी यही करने लगे, आपको कोई अतराज होगा, कोई अतराज न, हम अमल करे तो दुश्मन है, और सुन्नतों को छोड़ दे, तो पक्का मुसल्मान हो जाता है, यह कैसे मैयार है, आखिर, यहां पर, यह बताता है कोन है, कि रसूल अकरम से जुदा होकर जिन्दगी गुजारे, आपके फरामीन की धज्जियां उड़ाए, तो वो पक्का मुस जारने की कोशिश करें, तो उस पर आप अरसे हयात तंग कर दें, उम्हारे यहां बहुत सारे लोग बताते हैं, मुरी साब हम रिष्टा लेकर गए, ठेक जगा, क्या हुआ फिर, तो उन्होंने यह पूछा, कि आपके अन्यास फात्य होती है, तो हमने कहा कि भी हम मतलब न देखिए हमारे यहां, तो लोग नमाजमास फञाते हैं, रोज़ा फ़ृड्र रिखते हैं, यह सब काम तो करते हैं, बाकी यह चीज नहीं करते हैं, यह तो रस्मोरिवाज हैना, नहीं नहीं, आप जा सकते हैं, नहीं रिष्टा नहीं है, अच्छा जी, अर्चा जी? नहीं जाता है, यह नहीं पूछते हैं कि लड़का नमाज पढ़ता है, रोज़े रखता है, अगर आप साहिबे माल हैं बता रहे हैं, बहुत मालदार है, हज किया है आपके घर में किसी नहीं पूछते हैं, रमदान आता हैं आप रोज़े रखते हैं, नहीं पूछते हैं, ज जो मेरा रात को फात्य होती है, मजारों पे जाते हैं, अगर कह दिया हाँ, तो ठीक है, आप अच्छे पके मुसल्मान हैं, और आप नमाज ना पढ़े, रोजा ना रखे, हज ना करे, जकात ना दे, फराइज इसलाम में से किशी तो नहीं और काजी साब आए निकाप पढ़ आजकल हो रहे ना, तो पहले कलमा पढ़ाते हैं, उसको फिर उसके बाद निकाप पढ़ाते हैं, इसका क्या मतलब, कि वो पढ़ए जो अरकान थे, चार तो इसने छोड़ी रखे हैं, जो पहला रुकन है, शाहदते हैं का, अल्लह की वाहदानियत और रसूल की रिसालत का, वो भी इसको शायद नहीं आता है, तो इसको कम से कम कलमा तो पढ़ाई दें, नमाद तो पढ़ाई देंगे, ये बाते हैं मुसलमों की, क्या कर रहे हैं, हाला बहुत खराब हैं, अब सुधर जाओ, हमारी दावत है, आप हनफी हो, हनफी रहो, आप शाफई हो, शाफई र ले रहो, लेकिन एक दूसरे को गवारा करने की कोशिश करो, बहुत सारी चीज़ें जो हमें जोड़ती है, इसलाम, जो हमारा और तुम्हारा सबका दीन है, अल्लह रब लिज़त, जो हमारा तुम्हारा रब है, हमारा तुम्हारा तुम्हारा एक है, हमारे रसूल और तु हमारा और तुम्हारा कुराइन एक है इसी की लाज रख लो एक हदीश सुना कर बात अपनी खतम करता हूँ रसूल की बात है मेरी अपनी बात नहीं बुखारी शरीफ की बात है एक हदीश छोटी सी रसूल एकरम सुल लाव लिए सलम फर्माते है मन सल सलातना वास्तकबल अकिलतना वाकल जबीहतना फजालिकल मुस्लिम लजी लhu जिम्मत اللह जिम्मत रसूलि वाला तख्लूप वी जिम्मति क्या फरमा है ल्हके रसूल लिए मुसल्मानों ल्हके रसूल की महिर को जरा साने में महसूस करो और अपने रसूल के फर्मान को सुनो मनसला सलातना जो नमाज पढ़े जैसे हम नमाज पढ़ते हैं और जैसे हम किबले का जिस किबले का हम इस्तक्बाल करते हैं वो भी उस किबले को माने और हमारे जबीहे को खाए कुछ इस चीज़े मतलाई ये तीन चीज़े फरमाया ये मुसल्मान है अल्ह और उसके रसूल ने इसका जिम्मा लिया है खबरदार अल्ह के जिम्मे में हाथ में डालो ये इतनी मोटी सी बात जब मेरे रसूल इसको मुसल्मान मान रहें अगर ये नमाज पढ़ रहा है तबले को मान रहा है इसलामी जबीहे को जबीहे मानता है हलाल मानता है और तो कुछ नहीं बतलाया तो तुमने कहां से ये इदर उदर की चीज़े उसमें दाखिल करके और मुश्किल करें फलाँ साब को मानते हैं फलाँ से बैट है फलाँ जगे गए हैं फलाँ से ये किया ये सारी चीज़े जो रसूल ने बतला है इतनी चीज मेरे रसूल ने हमारे इत्तिहाद के लिए काफी बतलाई है और इतना इत्तिहाद के लिए हमारे काफी है अपने आप को बेदार करो अगर और जली नहीं होना चाहते हो और खराब नहीं होना चाहते हो اللہ رب العزت मिलत इसलामिया की हिफाज़त करे हमारी हिफाज़त करे हमारे उलना की हिफाज़त करे हमारे मदारिश की हिफाज़त करे हमारी मसाज़त की हिफाज़त करे परवर्दिगार हमारे नوجوانों की सही तर्भियत करके जो उनको सही माने में मुसल्मान बनाए मुसल्मानों आपस की महबत को जरा जरा सी बातों की बिना पर नाराज़गी की बिना पर इखतलाफ से दोचार बाई भाई बाई बन कर रहा है और ये जो निस्वते हैं छोटी छोटी हमारे इंदर पैदा हो गई है इनकी बनियात पर इखतलाफ करके अलग होकर अपने दुश्मनों को मौका मददो कि वो तुम्हें एक एक करके मारते रहें परवर्दिगार हमें और आपको ने किमल करने की तुफिख अदा फर्माए जब तक दुनिया में रखे